हेलो एवरीवन, ReenaKitchen में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सभी? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। आज हम आपके शेयर में करेंगे ना इतना जल्दी फटाफट बनने वाली रेसिपी पाव भाजी की रेसिपी, वो भी प्रेसर कुकर में। कम से कम 10 से 15 मिनट में आप ये पाव भाजी बना के एकदम आसानी से तैयार कर सकते हो। और इसी बहाने हमारे बच्चे हैं, आपके बच्चे किसी के भी बच्चे हो जो सब्जियां खाना बिल्कुल पसंद नहीं करते, वो भी उंगलियां चाट चाट के खाएंगे अगर आप इस तरीके से पाव भाजी बनाते हो। तो अगर आज की ये रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। क्या होता है ना, वीकेंड होते होते हमारी जितनी भी सब्जियां हैं वो थोड़ी थोड़ी बच जाती हैं सारी सब्जियां में से। तो बस वही मेरे साथ में फ्रिज साफ़ कर रही थी, बस हमारे सब, सब यानी कि फ्रिज में इतनी सारी सब्जियां बची थी थोड़ी थोड़ी, तो बस हमारे दिमाग में है कि चलो फटाफट बच्चों के लिए पाव भाजी बना देते हैं, इसी बहाने बच्चे भी पसंद से खा लेंगे। तो हमने ले लिए सारी सब्जियां, आधा हमारे पास चुकंदर है, आधा गाजर है, गोभी है, शिमला मिर्च है आधी, दो प्याज, एक आलू और हरा मटर, टमाटर, हरी मिर्च में जितनी भी सब्जियां हमारे पास थी सारी सब्जियां हमने निकाल के अच्छे तरीके से धुल कर साफ़ कर ली हैं। अब हम पहले क्या करेंगे, आलू को इस तरीके से छोटे-छोटे पीस में हम काट लेंगे। बस अब हम बच गए थे आधी चुकंदर, उसको इस तरीके से हम छील लेंगे इस तरीके से ही। और चुकंदर को भी क्या करेंगे ना, इसको भी छोटे-छोटे टुकड़े करेंगे हम। इसे पाव भाजी में कलर बहुत ज़्यादा अच्छे आते हैं, तो बस इस तरीके से इसको छोटे-छोटे पीस कर लेंगे। और नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं क्या करना है। और बाकी भी सब्जियां हमारे पास है तो उसको भी हम काट लेंगे। तो हम बस गाजर को भी छोटे-छोटे पीस कर लेंगे। बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल तरीके की ये रेसिपी है जो आप फटाफट बना के तैयार कर सकते हो। तो फिर ये है गोभी, बस हम गोभी को भी इस तरीके से काट लेंगे। और बस लेंगे हम पाव, आ, शिमला मिर्च, और शिमला मिर्च को भी इस तरीके से छोटे-छोटे पीस हम कर लेंगे। फिर प्याज को क्या करेंगे ना, बारीक चॉप करेंगे। तो इस तरीके से हम थोड़ा सा बारीक ही चॉप कर लेंगे। तो हमने दो प्याज लिए हैं, तो दोनों प्याज को इस तरीके से बारीक चॉप कर लेंगे। फिर टमाटर है तो टमाटर को भी बारीक चॉप करेंगे। तो इस तरीके से प्याज चॉप हो जाए तो इसको साइड करेंगे और टमाटर को भी चॉप कर लेंगे। बस मैं हमेशा अक्सर ऐसे ही करती हूँ, अगर थोड़ी सब्जियाँ अगर बच जाती है, सारे रंग के तरीके की सब्जियाँ हमारे पास, तो हम महीने में एक बार तो हम ज़रूर बच्चों को खिलाते हैं बना के इस तरीके से पाव भाजी। और बिल्कुल आसकत नहीं लगता है बनाने में, क्योंकि इतना आसान तरीका है ना कि फटाफट बना के तैयार कर सकते हो प्रेसर कुकर में। मुश्किल से 10 से 15 मिनट लगते हैं और ये हम पाव भाजी बना के बच्चों को तैयार करके दे देते हैं, कभी लंच में भी दे देते हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, इतना आसान तरीका आपको कहीं नहीं मिलेंगे। तो बस सारी सब्जियां कटने के बाद हम गैस पे चढ़ा देंगे कुकर। कुकर में हम डाल देंगे तेल, हमने रिफाइंड तेल डाले। अब हम इसमें बटर डालेंगे। तो पहले हमने तेल इसलिए डाले कि बटर क्या होता है ना, कभी-कभी जल जाते हैं। तो कभी-कभी क्या, हमेशा बटर पहले अगर डाल देंगे तो बटर जल जाएंगे, तो इसको मैनेज करेंगे हमने तेल ऐड कर दिए इसमें। फिर इसमें ऐड कर दिए हरी मिर्च और थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। आप बारीक चॉप करके भी डाल सकते हो, पर पेस्ट ज़्यादा सही रहते हैं। और इस तरीके से डालने के बाद उसको भी मिक्स करेंगे। फिर बारीक चॉप किया हुआ इसमें हम प्याज ऐड कर देंगे। प्याज का मात्रा थोड़ा सा ज़्यादा ही है, इसमें अच्छा लगता है प्याज भी।
तो बस इस तरीके से प्याज को डालते हुए अच्छे तरीके से हम भून लेंगे इसको। थोड़ा सा बस कलर चेंज करना है, इसको बिल्कुल जलाना नहीं है। जब हल्का सा कलर चेंज है तो उसमें टमाटर ऐड कर देंगे और टमाटर और प्याज दोनों को अच्छे तरीके से भूनेंगे, पकने देंगे, थोड़ा सॉफ्ट हो जाए टमाटर हमारी। चलाने के बाद अच्छे तरीके से थोड़ा सा देख सकते हैं टमाटर अच्छे तरीके से सॉफ्ट भी हो चुके हैं और प्याज भी दोनों। इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो हमने एक चम्मच भर के इसमें लाल मिर्च पाउडर डाले हैं। फिर इसमें हम डाल देंगे अब हल्दी पाउडर। चुटकी भर इसमें हमने आधे चम्मच लगभग हल्दी पाउडर ऐड किए हैं। और दो चम्मच भर के इसमें हम डाल देंगे पाव भाजी मसाला। तो बस इस तरीके से हम दो चम्मच लगभग हम इसमें डाल दिए हैं पाव भाजी मसाला। और सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे सब्जियों के साथ में और भुनेंगे। जब मसाले अच्छे तरीके से पक जाए फिर इसमें हम सब्ज़ियाँ ऐड करेंगे। तो बारी बारी से सारी सब्ज़ियाँ इसमें ऐड कर देंगे। तो हमने पहले आलू डाल दिए हैं, फिर गोभी डाल देंगे। बहुत सिंपल, बहुत ही आसान और फटाफट बनने वाली ये रेसिपी है। और इसी बहाने आपके बच्चे भी हैं ना, वो सारी सब्ज़ियाँ खाएँगे, उंगलियाँ चाट चाट के खाएँगे, बार बार मांग मांग के खाएँगे। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके बना के बच्चों को खिलाइएगा। इस तरीके से चुकंदर, गाजर, गोभी, शिमला मिर्च, प्याज, जितनी भी सब्ज़ियाँ थी हमारी सारी इसमें हम ऐड कर दिए। साथ इसमें हम मटर भी ऐड कर दिए हैं। और मटर डालने के बाद देख सकते हैं मसाले को भून लिए अच्छे तरीके से, सब्जियों के साथ मिक्स कर लिए। फिर टेस्ट के अनुसार इसमें हम नमक ऐड करेंगे और उसको भी अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। बस इस सब्जियों के हिसाब से इसमें दो कप हमने पानी ऐड कर देंगे। तो हमने इसी कप से दो कप इसमें पानी ऐड करेंगे। आप सब्ज़ी की क्वांटिटी के हिसाब से पानी ऐड करिएगा। तो बस इस तरीके से हमने दो कप इसमें पानी ऐड कर दिए हैं और उसको भी अच्छे तरीके से मिक्स कर देते हैं। मिक्स करने के बाद इसको प्रेसर कुकर को बंद करेंगे और तीन से चार सीटी आने तक का हम वेट करेंगे जब तक कि अच्छे तरीके से सब्ज़ियाँ हमारी गल ना जाए। सीटी देने के बाद गैस को हम ऑफ़ कर दिए थे और प्रेसर कुकर को देखेंगे, खोल के देख सकते हैं सब्ज़ियाँ बहुत अच्छे तरीके से पक चुके हैं और कलर भी देखिए कितने अच्छे आए हैं इसके, देख सकते हैं। बस अभी एक से देखने में लग रहा है आपको कि पतला है, पर इसको भी हम मैश करेंगे ना तो बहुत अच्छे तरीके से सारी सब्ज़ियाँ मिक्स हो जाएँगे अच्छे तरीके तो बस इस तरीके से हम ले लेंगे मैसर एक और इस तरीके से मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे। देखिए पाव भाजी एकदम बन के तैयार है ना, आसानी से कितना टाइम भी नहीं लगा, फटाफट ये रेसिपी बन के एकदम तैयार हो गया। और अब गैस को ऑन करेंगे और अच्छे तरीके से थोड़ा सा पानी अगर लग रहा है कि ज़्यादा है तो उसको पका लेंगे और अगर आपका सूखा है तो उसमें पानी ऐड करेंगे। अगर सूखा रहे तो कभी भी गरम गरम पानी करके ही ऐड करिए। हमारी जो पाव भाजी है वो परफेक्ट बन के तैयार हुई है। अब इसको तड़के की बारी है तो बस हम एक ले लेंगे तड़का पैन और इसमें डाल देंगे बटर। आप तो पाव भाजी में जितना बटर डालो उतनी अच्छी टेस्ट उभर के आती है पाव भाजी में। तो हमने भर डाल दिए हैं लगभग एक चम्मच हमने बटर, कस्तूरी मेथी और एक चम्मच हमने पाव भाजी मसाला ऐड किए हैं। और इन सारे मसालों को भुनने के बाद ऊपर से तड़का दे देंगे बस, और टेस्ट बदल जाएँगे पाव भाजी का। इस तरीके से पाव भाजी बन के एकदम तैयार है। देख सकते हैं भाजी एकदम परफेक्ट बनी है। मुश्किल से दस मिनट लगे होंगे हमको ये भाजी बनाने में और हमारी भाजी बन के तैयार है। अब चलते हैं पाव को सेक लेते हैं। तो बस हम तवा चढ़ाए हैं, तवा को पे डाल देंगे बटर।
बटर थोड़ा सा पिघल जाए, फिर इसमें पाव को इस तरीके से डाल देंगे और दोनों तरफ़ उलटते पलटते अच्छे तरीके से हम पाव को भी सेक लेंगे। आप चाहें तो इसमें भाजी तवे पे डाल के और पाव को भी सेक सकते हैं, पर क्या है ना, हमारे बच्चे उसे पसंद नहीं करते, इसलिए हम उनको सादा में ही बस बटर में फ्राई कर सेक के ब्रेड को देते हैं। अब ऐसे इस तरीके से उलटते पलटते ब्रेड को हम दोनों तरफ़ से अच्छे तरीके से सेक लेंगे और उसके बाद बच्चों को देंगे इंजॉय करने के लिए। और इस तरीके से चलते हैं, आप सर्व करते हैं तो पाव भाजी बन के एकदम तैयार है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर आपको ये आज की रेसिपी हमारी पसंद आती है तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बनाकर खाकर फिर करें कि कैसी लगी ये रेसिपी आप लोगों को। और इतनी आसान तरीका आपको कहीं नहीं मिलेंगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप अपना ध्यान रखें। Take care, bye bye.